हेलो, हौसलों के तरकस में कोशिशों का तीर जिंदा रखना, हौसलों के तरकस में कोशिशों का तीर जिंदा रखना, और हार जाना चाहे सब कुछ जिंदगी में, लेकिन एक बार, सिर्फ एक बार फिर से जीतने की उम्मीद को जिंदा रखना। हेलो साथियों, मैं rajkumar आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार PVR study में। उम्मीद है कि हमारी आवाज़ अच्छी आ रही होगी और बढ़िया दिख रहा है। अगर सब कुछ अच्छा है तो एक बार कमेंट्स करके बता दीजिए, यस सब बेहतर चल रहा है, बढ़िया है, मस्त है। उसके बाद फिर हम लोग आगे बढ़ सकते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास होने वाली है आज। करड़ी पढ़ेंगे, सर्ड्स पढ़ेंगे जिन्हें बोलते हैं, है ना। पिछली क्लास में जब पढ़ाया गया था तो काफी कुछ आप लोगों ने पढ़ा था। हो सकता है दो चार मिनट लगे, सभी बच्चे लाइव आ जाएं। कमेंट्स में सबका देखूंगा, पहले कुछ पढ़ाई हो जाए तब। कल्पना निषाद, श्याम पटेल, सीनू कुमारी, रिसा, ऋषिकांत, प्रियंका रंजन, मनीष, नीलम, सागर सैनी, सबका कमेंट्स आ रहा है। चलिए आइए फटाफट आ जाओ सभी। और क्लास का टाइम है भैया रात के नौ बजे से। अब तक कुछ दिन क्लास बंद चल रही थी, उसके आगे पीछे क्या कहानी आप सबको पता है। करड़ी आप जानते हैं, सुना है आपने इसको कि नहीं? ये पहला नाम नहीं है, मतलब कोई नया नाम नहीं है। इंग्लिश में इसको सर्ड्स बोलते हैं। मुझे हो सकता है इंग्लिश की स्पेलिंग थोड़ा गलत हो, लेकिन मैं कोशिश करूंगा सही लिखने की। जैसे अगर कोई नंबर ऐसे मैंने लिख दिया तो ये क्या है, करड़ी है, है ना, हम्म, सर्ड्स है। लेकिन ध्यान देना, ये तो करड़ी है, क्या ये सी वाला भी करड़ी है? एक बार बताओ, यस या no. Under root twenty five is a surds or not? एक बार ट्राई कर लीजिए। हाँ हाँ, मैं सबका कमेंट्स देख रहा हूं, बस कोशिश कर लीजिए एक बार। आइए बताइए बताइए। रोहित रंजन, अश्वनी कुमार, हाँ फटाफट जवाब दो भाई। महोबा से हो, बहुत अच्छी बात है, वेरी गुड। तुलसा लोधी, कल्पना ने सबसे पहले जवाब दे दिया, मनीष जी ने भी बता दिया, सौरभ वेरी गुड। देखो मेरे भाई, ये करड़ी नहीं है बाबू, this is not a surds. क्यों? पहले की क्लास में बहुत अच्छे बता चुका हूं, जाके देख लीजिए उसको। इसके पीछे की क्लासों में टेस्ट जो हुआ था टेस्ट के पहले। ये करड़ी है। आज हम बात करेंगे कि छोटी और बड़ी करड़ी कैसे पहचानते हैं। जैसे अगर मैं कहूं कि स्मॉलेस्ट एंड लार्जेस्ट सर्ड्स, अगर मैं कहूं कि 16 और 12 में कौन बड़ा है, तो इसमें तो आप सबको पता होगा, आप जान जाओगे। अरे आप तो जान ही रहे हो, आपके लड़के बच्चे भी जानते हैं कि इसमें कौन बड़ा है, है ना, सभी जानते हो। तो मैं अब आपको विस्तार से बताऊंगा, हमारे साथ बने रहिएगा, जाइएगा नहीं कहीं, कि करड़ी में छोटी बड़ी करड़ी कैसे जानते हैं। जैसे मान लीजिए इनकी घातें अलग अलग हों, बेस अलग अलग हो, तो छोटी बड़ी करड़ी कैसे पहचानते हैं, आइए बात करते हैं बिल्कुल विस्तार से। बिल्कुल हमारे साथ आप बने रहिएगा अगले 20 मिनट। उम्मीद है कि पूरा पूरा आपको सब मिलेगा, यानी जितना इधर से दिया जाएगा वो सब मिलेगा। आप करड़ी का घात जानते हैं, करड़ी का गुणांक जानते हैं, कौन से जानवर का नाम है? नहीं जानते हैं, कोई बात नहीं। आइए, पार्वती अग्रहरी नंबर चल रहा है भैया, नंबर पे संपर्क करना, बात नहीं करने का। चलो आओ देखिए, जैसे मैंने यहां पर लिखा अंडर रूट ट्वेंटी नाइन, यहां पर दो है, यहां पर पांच है। आ, फिलहाल ये ऐसे नहीं लिखा जाता, बहुत ही कभी आपको कहीं मिलेगा नहीं तो ये ऐसे नहीं, ऐसे ही लिखते हैं नॉर्मली, इसी के पड़ोसी बन के ये लिखा रहता है ऐसे। हाँ आप बताओ, इसमें करड़ी घात कितना है, करड़ी का गुणांक कितना है, करड़ी मीन सर्ट्स, और करड़ी पद कितना है। इसमें तीन जानवर का नाम देखोगे आप। अरे ये जानवर का नाम मैं तो ऐसे मजाक में बोल रहा हूं, मतलब तीन चीजें आप पाओगे इसमें, एक करड़ी घात, एक करड़ी और एक करड़ी का गुणनखंड। और इन तीनों को समझना पहचानना बहुत जरूरी है। कल्पना, रोहित रंजन, बहुत अच्छे, वेरी गुड। आओ चलो भैया, तो जो नंबर इसके पहले होता है, मतलब ये इसकी जो सूंड है ना, नाक जिसे बोलते हैं, जैसे देखो मेरी नाक बहुत बड़ी सी है ना, तो इसके आगे जो इधर साइड में होता है वो गुणनखंड होता है, जहां तक मुझे यही पता है। क्या है ये, इसका गुणनखंड है, फैक्टर है। जो इसके एकदम चुरकी पे होता है, सीध पे, एकदम छोटी गिनती होती है, याद रखना, ऐसे कहीं नहीं मिलेगा आपको कि ये अंडर रूट नाइन लिखा है दो ऐसे लिख दा, ऐसे नहीं होता है, वो छोटा सा रहता है। हम्म, ऐसा लिखा है तो ये बहुत असभ्य तरीके का लगता है। इसको करड़ी घात बोलते हैं।
और ये करड़ी पद होता है। समझना इनको तीनों को पहचान के चलना, आगे इन्हीं का बोलबाला होगा अभी, समझ रहे हो ना? हम्म, संध्या भारती समझ में आ रहा है? अर्पिता, नीलान सागर, मनीष, रोहित, चलो ओके डन भाई, लिख लो। हमारे सभी प्यारे प्यारे साथी सेशन को लाइक जरूर करेंगे और अपनी वाली अपने वाले को शेयर करेंगे। नहीं है कोई ऐसा तो पड़ोसी पड़ोसन को करेंगे, भाई बहन यार दोस्त भैया भाभी कुछ तो है घर में परिवार में कोई तो है, उसको शेयर करिए, शेयर जरूर करिए क्लास को। आइए, जितना भी यहाँ घर में सामान होता है ना, हम जहाँ पढ़ाते हैं लोग लाके वहीं रख देते हैं सब। अब हम बात करेंगे कि करड़ी छोटी बड़ी कैसे पहचानते हैं, कौन सी करड़ी बड़ी है कौन सी छोटी है। सभी जानते हो कि नहीं? आ, नहीं जानते हो कोई बात नहीं है, अगले दस मिनट हमारे साथ रहें, सब जान जाएँगे। आइए समझिए, एक बार जो बता दिया अब उसको नहीं बताने वाला हूं। चल भैया, ये है अंडर रूट ना, हम्म, दिख तो हमें भी रहा है। इसमें मैंने लिख दिया चार, यहां पर लिख दिया तीन। करड़ी घात कितना है बताओ तो भैया। चलो सभी लोग एक बार ट्राई कर लो यार। चलो बड़ा नहीं बड़ी है लिख दिया, फीमेल बना दिया इसे। वैसे भी तुम लोग का ज्यादा अट्रैक्शन होता है इनके प्रति। चलो देखो समझो, आइए इधर आइए, समझने की भरपूर कोशिश करिए, क्योंकि इंतजार करने वालों को सिर्फ उतना मिलता है जितना कोशिश करने वाले छोड़ देते हैं। तो जो आप लोग से छूटा छाटा बचे वही मिले इंतजार वालों को। चलो देखो भाई, देखो देखो, ये क्या है, करड़ी है ना, ये भी करड़ी है। अच्छा, बीच बीच में थोड़ा सा तड़का लगाते हुए एक चीज और देख लीजिए कि क्या ये भी करड़ी है, यस या नो? ये भी करड़ी है या नहीं? मुंह में दही जमा के मत बैठिए, मैं बहुत चिल्ला चिल्ला के बोल रहा हूं, माइक फट जाएगा, रोड तक सुनाई पड़ रहा है, अभी सब आ जाएंगे, क्या हुआ क्या हुआ, काहे को चिल्ला रहा है।
बोला हो फलाने लोग, नहीं है ना? मनीष बच्चा अभी पढ़ने की जरूरत है राजा आपको। ये करड़ी नहीं है, क्यों क्यों नहीं है? इसके लिए क्लास नंबर 22, 23, 24 देखिए, सब बहुत विस्तार से बताया हूं, कहानी थोड़ी लंबी है। ये करड़ी नहीं है क्योंकि इसका वर्गमूल निकालोगे 11 आ जाएगा और ये एक पूर्ण संख्या है, यानी पूर्ण संख्या को क्या बोलते हैं इंग्लिश में? परफेक्ट स्क्वायर नंबर है। आइए देखिए यहां पर समझिए, इनको क्या करना है, इनमें समझना है कौन बड़ा है कौन छोटा है। सबसे पहले क्या करते हैं, फर्स्ट स्टेप देख लीजिए, इसमें दो तीन स्टेप करते हैं। पहले स्टेप में मेरे भाई करड़ी घात का एलसीएम निकालते हैं, ठीक है। नियम इधर साइड में लिख सकता हूं ना मैं, दिख रहा है ना। पहला स्टेप में क्या करते हैं, करड़ी घात का एलसीएम, ठीक है। इसमें करड़ी घात कितनी कितनी है पहले तो आप लोग बताओगे तब मैं बताऊंगा। चलो मनीष, हिमांशु यादव, अंकिता यादव, अश्वनी, देखो भैया जिनको कोई इंक्वायरी करना है नंबर चल रहा है बाबू नीचे, उस पर संपर्क करिए। यहां पर क्लास में ये मत सोचिए कि तुम कमेंट करो मैं उसको देखूं, नहीं, फिर नहीं हो पाएगा कुछ। स्क्रीन पर नंबर आप ही लोग के लिए चल रहा है और कोई मेरा स्पेशल नहीं है गुफ्तगू करने वाला, तो उस पर आप फोन करिए, मैसेज करिए, दिन भर खूब करिए, दो दो लोग लगे हैं आपके लिए। तो करड़ी घात कितना कितना है? कल्पना ने कहा है तीन, आ, सीनाज खान तीन और चार, हाँ तीन और चार है करड़ी घात। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे हल में, तीन व चार का एलसीएम, एलसीएम निकालने का पूरा कहानी बता चुका हूं, इसका एलसीएम बारह आएगा। कैसे आया क्यों आया ये मैं पहले पढ़ा चुका हूं, एलसीएम देख लेना जाके, हाँ नहीं तो मैं अभी आगे फिर से पढ़ा दूंगा। आइए तीन चार का एलसीएम कितना हो गया बारह। अब क्या करेंगे मेरे भाई समझना, ये नंबर जैसे था इसको ऐसे लिख देंगे प्यार से पूरी इज्जत के साथ, लिख दिया। जो एलसीएम आया था ना उस एलसीएम में इस नंबर से भाग करेंगे, इसकी चुरकी पे जो लिखा है घात पे कितना आया भागफल, क्वोशेंट कितना आया फोर ना, इस फोर को इसकी घात बना देते हैं, ठीक है। और बारह जो एलसीएम आया था इसके चुरकी बैठ जाएगा ये, समझ में आया हो भैया लोग? हाँ सही जा रहा है ना? ये अभी पहला स्टेप हुआ, एक हुआ बस, मतलब एक गिनती के साथ हुआ, यही सलूक इनके साथ भी होगा। तो ये नंबर तीन ऐसे ही रहेगा, यहां पर बारह आ जाएगा। चार से भाग करोगे एलसीएम में इसी तरह से मेरे भाई तो कितना आएगा, कितना जाएगा? चार से भाग करेंगे, जैसे तीन से किया था चार आया था, चार से करेंगे तीन आएगा, यानी इसकी घात तीन हो जाएगी। अब देखा भैया, देखा सब समझा। चार की घात चार का मतलब दो सौ छप्पन होगा क्या? चार चौक सोलह चौका चौसठ, चौसठ चौका दो सौ छप्पन होगा, टू फिफ्टी सिक्स होगा। तो ये आपका हो जाएगा टू फिफ्टी सिक्स, और इसको थोड़ा ढंग से बना ला ट्वेल्व। अब ये हो जाएगा आपका सत्ताईस, ये भी आ गया बारह। घात घात बराबर है, आप कह सकते हो under root two fifty six power twelve is greater than under root twenty seven power twelve. समझ में आया? अब अभी कहानी पूरा नहीं हुई है, काहे को मैंने तो आंसर में टिक लगाया ना, मेन तो क्वेश्चन ये था ना। तो इन दोनों में कौन बड़ा है भैया हो? ये किसका मान था? ऊपर ऐसे चले चलो खिसकते तो इसकी जगह पे आया है, यानी ये बड़ा है। आप इसे कह सकते हो आंसर में four three is greater than three four. इसको थोड़ा आराम से लिखना, धीरे धीरे, छोटा बस। सेनाज खान समझ में आया, कल्पना आपको समझ में आया, रोहित यादव, रोली यादव, दीक्षा, बिंदास, ग्रिल है, ग्रिल एक गर्ल है भाई, क्या लिखे हो? इंग्लिश थोड़ा कम समझ में आती है, यही तो समस्या है। आएगी आएगी, मैं अब कोशिश कर रहा हूँ, बहुत बेइज्जती हो गई लाइफ में इंग्लिश ना आने की वजह से। मैं इंग्लिश का क्लास करने वाला हूँ। कोई जानता है भाई अच्छी इंग्लिश सिखा सकता है मुझे हाउ आर यू बोलने? इतना हो गया ना। अब आप लोग मुझे बताना, एक छोटा सा क्वेश्चन है, एनीवन ट्राई कर सकते हो। मैं क्वेश्चन ऊपर लिख रहा हूं, बस आप अपनी नजरें गड़ा के रखिएगा, नजरें गड़ा के रखिएगा मतलब बोर्ड पे, हमारे ऊपर नहीं, क्योंकि मैं वैसे भी परेशान हूं। देखिए आ, ये है सेवन, यहां पर है फाइव। वाह अरे भाई साहब, इसमें अलग अलग था ना, घात भी अलग अलग थी ना, तो ठीक है। इन दोनों में कौन बड़ा है? एनीवन कोई ट्राई करेगा?
जवाब दीजिए। अगर मैं इनको एक एक का नाम बना दूं, इनका मैं कुछ नाम रख दूं, हाँ इनका नाम क्या रख सकता हूं मैं? कुछ भी रख देता हूं, वन टू ऑल मेरे ऊपर डिपेंड करता है। इनका नाम पी रख दिया, इनका नाम क्यू रख दिया, हाँ आप बताइए पी और क्यू में कौन बड़ा है? कौन बड़ा है वो? कौन बड़ा है इसमें? पी और क्यू में कौन बड़ा है? आप ट्राई करोगे आप लोग। ओके आइए। आज ना मुझे कुछ गुनगुनाने का मन कर रहा है, अगर आप लोग हंसे ना तो मैं पक्का सुना देता हूं अभी, लेकिन मुझे पता है आप लोग हंसोगे जरूर, यही तो मेरी प्रॉब्लम है। देखिए अब क्या करना है, इसमें दोनों में कौन बड़ा है मैंने पूछा तो सबसे पहले किसी ने बताया तो हाँ, वंदना यादव, ऋषिकांत, प्रियंका सिंह, रूबी राय, सपना कुमारी, नितेश, नीलेश, सभी बता रहे हैं। लवकुश बच्चा ठीक ठाक आना। हम्म आइए ठीक है, इसमें मुझे भी नहीं पता कौन बड़ा है, पहले इसको हल करेंगे। सबसे पहले घातों का एलसीएम करते हैं, पांच व चार का एलसीएम, ठीक है, पांच व चार का एलसीएम, ये रूल में था यार, इसको साइड में लिखा हूं, इसके लिए कंफ्यूजन में न रहना तुम लोग। चलो एलसीएम कितना आएगा? ट्वेंटी आएगा। सभी समझ रहे हैं ना? एक बार बिल्कुल दिल से, एकदम दिल उल जिसको दिए हो ना उधार ले आओ, अपने पास मांग लो, कह दो भैया लौटा दो थोड़ी देर के लिए, मैं समझ ले फिर ले लेना। हम्म और वो लाके इधर लगा दीजिए थोड़ी देर के लिए। मैं क्या बोलने वाला था कि एकदम दिल लगा के पांच मिनट इधर देखिए, बाबू सोना, यार दोस्त, घर परिवार, समस्याएं और भी बहुत सारी चीजें लाइफ में सब साइड कर दीजिए थोड़ी देर के लिए। आइए समझिए, लास्ट में आपको सब क्लियर हो जाएगा, बस थोड़ा सा देखिए। सभी देख रहे हैं ना? शुरू करें? मतलब हमें देख रहे हैं ना, अच्छे से देख रहे हैं ना? चलिए देखिए, ये दोनों नंबर है ना, इनमें घात क्या है, करड़ी पद क्या है, पहले बता चुका हूं भैया। इसमें घात पांच है, इसमें चार है। सबसे पहले घातों का एलसीएम करते हैं।
पांच और चार का एलसीएम करेंगे बीस आएगा। एलसीएम करना नहीं आता, दूसरा वीडियो देख लेना, कहीं आ जान जाओगे। चलो तो कितना आया बीस। अब जितना एलसीएम आया है ना, समझना, यहीं पर समझने वाली बात है अगले स्टेप में समझना। अच्छा रुको, इनको ऐसे लिख लो, इनको भी ऐसे लिख लो, इनको पूरा पूरा मैंने उतार लिया बिना किसी घात के, ठीक है। समझना बस थोड़ा सा ही बचा है। जो एलसीएम आया, एलसीएम इनकी घात हो जाएगी दोनों की, यही तो हम बराबर कर रहे थे। अभी इतने में ही सब कुछ नहीं हो गया, मेन पॉइंट बचा है। एलसीएम बीस आया था ना, बीस में पहली वाली घात से भाग करिए, चार बार गया ना, चार बार गया ना, तो ये चार इसकी घात हो जाएगी। यही प्रक्रिया आगे भी करेंगे। इस अरे यही से चाहे ऐसे चार भाग करो, बीस में कितना आएगा, पांच से भाग किया चार आया था, चार से भाग करेंगे पांच आएगा, यानी इसकी घात पांच आएगी। तो भैया ये बताओ इन दोनों में किसका मान बड़ा आएगा? हम्म बताओ जल्दी फटाफट भाई, जिनको जल्दी थी वो चले गए और जिनको लगी है वो भी चले जाएं। हम पढ़ाएंगे बिल्कुल अपने ही मस्त चाल में, क्योंकि हमारी कोशिश है सबको समझ में आए, बड़बड़ बड़बड़ भागने का नहीं मेरे को। चलो आप फोर्टी नाइन इंटू फोर्टी नाइन कर लो, कितना आएगा? चौबीस सौ एक आएगा कि नहीं? तो ये आया चौबीस सौ एक और ये हो गया ट्वेंटी। वाह, इन दोनों में पचम पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस पंचे छह सौ पच्चीस होगा क्या? कितना आएगा? समय लगता है छह सौ पच्चीस ही आएगा, ट्राई करके देख लेना, हो सकता है। तो भैया हो चाचा हो, छह सौ पच्चीस इससे कई गुना बड़ा है, इसके बाप के दादा के बराबर है ये, यानी आप कह सकते हो ये ग्रेटर देन है। समझ में आया कि ना ही समझ में आया हो? ए लेकिन यार ये तो पांच घात है, पच्चीस पच्चीस में छह सौ पच्चीस ही होता है, तब भी सही है, ठीक है ठीक है, बात पक्की हो गई, सभी समझ गए ना? तो फटाफट इसको लिख लीजिए। अब इसे आप फाइनल में ऐसे कर सकते हो आंसर के लिए, ये आंसर हो गया। फाइनल में हमें इसी में दिखाना था कौन बड़ा है कौन छोटा है, सभी समझ गए ना साथियों। आज PVR study ऐप में अभी हमारी क्लास है बहुत इंपॉर्टेंट, क्योंकि कई दिन से बंद था साढ़े नौ बजे से, तो इसलिए मैं यहाँ पर ये क्लास अब बहुत बड़ी नहीं चला सकता हूं। आप लोग इस तरह के बहुत सारे क्वेश्चन कर लीजिएगा, उम्मीद है कि आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है।